दोस्तों नमस्कार, आपके घर में हो महालक्ष्मी का प्रवेश। मैं हूं Devesh. दोस्तों रोजाना सुबह और शाम हम आपके लिए छह महत्वपूर्ण खबरों का मजेदार एनालिसिस लेकर आते हैं, इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ में आत्मनिर्भर investor futures and option course पर रामनवमी और हनुमान प्राकट्योत्सव के अवसर पर दिया जा रहा है पचास परसेंट का भारी भरकम डिस्काउंट। इसका लाभ उठाइए। लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, क्लिक करके अपना पसंदीदा कोर्स ज्वाइन कर लीजिए। उसी क्रम में दोस्तों हम चर्चा करेंगे कि भाई साहब Rahul Gandhi को एक बात समझ में नहीं आ रही है कि पीएफ का पैसा अडानी की कंपनियों में निवेशित क्यों किया जा रहा है, तो इसके पीछे वास्तव में जिम्मेदार कौन है उसकी चर्चा करेंगे। साथ में भाई साहब जो Pakistan में केला भैया जी बहुत महंगा हो गया है, बड़ी दिक्कत आ रही है भैया जी, फल ही लोगों को नहीं मिल पा रहे हैं। साथ में भैया जी ममा अर्थ जो बहुत ऐड आते हैं टीवी में, उसका जो IPO है वो लटक गया है। तो जो PhysicsWallah वगैरह के जो ऐप हैं, जो स्टार्टअप है ये भी, उनके भी भैया आपने वीडियो वीडियो देखे होंगे। क्या विवाद है स्टार्टअप का और इसका स्टार्टअप इकोसिस्टम के नजरिए से हम डिस्कशन करेंगे। साथ में भाई साहब LG ने भारत में मैन्युफैक्चरिंग को लेकर बहुत ही इंटरेस्टिंग डिसीजन लिया है। और भाई साहब हवन जो कि हवा को शुद्ध करते हैं, आज सेकुलरिज्म के नाम पे उनका तक विरोध किया जा रहा है हमारे देश में। हर घटनाक्रम एक से बढ़कर एक, आपको पक्के से सुनकर मजा आएगा, आनंद के साथ वीडियो देखिएगा। अब दोस्तों आप जो है ये हॉस्पिटल है भैया जी, और इस हॉस्पिटल में ये हवन हो रहा था, इसका विरोध किया जा रहा है और किसके द्वारा विरोध किया जा रहा है वो गौर करने लायक है। नाम पढ़िए आप, आप स्वयं समझ जाएंगे, वर्गीस के जॉर्ज। इन्होंने कहा है कि साहब हमें जो है बहुत ज्यादा पॉल्यूशन हो रहा है और हॉस्पिटल में सेंट्रल एसी है, सबके फेफड़ों में धुआं घुस जाएगा। इनको सब पता है, सब पता है, लेकिन फोटो में जो चीज दिख रही है वो चीज ये नहीं बोलेंगे कि भैया जी वहां गेट के जस्ट सामने हो रहा है, गेट है भैया ये, यहां से अगर धुआं होगा तो निकल जाएगा, वैसे धुआं कम उठेगा। आप इस अग्नि को देखकर अंदाजा लगा सकते हैं कि धुआं नहीं उठेगा, और उठेगा भी तो इस गेट से बाहर निकल जाएगा। लेकिन बड़ा सवाल धुएं का है ही नहीं भाई साहब। ये लोग जो बड़ा पॉल्यूशन पॉल्यूशन करते हैं ना भैया जी, ये कैसे लोग हैं? ये लोग भैया जी एक्सरसाइज भी करते हैं तो एसी जिम में एक्सरसाइज करते हैं ताकि इनकी एक्सरसाइज से दुनिया भर में पॉल्यूशन फैले। जिम में जाएंगे भी तो भी कैसे जाएंगे? गाड़ी से जाएंगे, मर्सिडीज बेंज से। इन लोगों की हर एक्टिविटी से पॉल्यूशन फैलता है, लेकिन सांस्कृतिक कोई आयोजन हो तो उसमें इनको दिक्कत है। और रही बात ये जॉर्ज साहब है, इनसे पूछो कि भैया आज ही सुबह हमने चर्चा करी थी अरुणाचल प्रदेश की वो घटना कि भैया आदिवासियों को पैरासीटामोल दवाई खिला के कहा जाता है कि तुम्हारा बुखार उतर गया, ये हमारे धर्म का कमाल है, धर्मांतरित कर रहे हो आप, वो ठीक है। लेकिन अगर हवन किया जाए तो भैया आपका सेकुलरिज्म है, मतलब आप लोगों का पूरी दुनिया पे कब्जा है, अमेरिका, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, पूरी दुनिया पे कब्जा है। हिंदुस्तान में भी इनको बराबरी का हक चाहिए और हिंदुस्तानी संविधान ने दिया है। लेकिन भाई साहब कम से कम सरेआम झूठ तो मत बोलो। ये भैया गेट के सामने हो रहा है और हम तो कह रहे हैं अगर पोल्यूशन होता भी है, धुआं उठता भी है भैया जी, तो हवन मत रोकिए आप, हवन चलने दीजिए। हवन के धुएं का मैनेजमेंट कैसे ढंग से हो वो प्रयास करने लायक हो सकता है, लेकिन आप हवन का विरोध करो ये आपका पाखंड है। अगर आपको विरोध दर्ज कराना है तो आप मिशनरियों के द्वारा जो धर्मांतरण किया जा रहा है उसका भी विरोध कीजिए, तब हम मानेंगे आप कितने सही हो। इसी बीच भैया Rahul Gandhi साहब, इनको भैया जी को समझ में नहीं आ रहा है। क्यों? क्योंकि उसी द हिंदू की रिपोर्ट आई है। द हिंदू ये वही है, वो जो वर्गीस जॉर्ज थे वो द हिंदू में ही काम करते हैं। ये भैया लेफ्ट लिबरल अखबार है, कम्युनिस्ट है, चीन के पैसों पर दिन रात पलते हैं, भारत का विरोध करने की इनको तनख्वाह मिलती है भाई साहब, गालियां देने के पैसे मिलते हैं इनको। रिपोर्ट क्या आई है कि भैया ईपीएफ का पैसा जो है वो अडानी में जा रहा है। जैसे मान लो मोदी ने ये किया हो, जबकि ऐसा कुछ नहीं है, ईपीएफ का पैसा अडानी में नहीं जाता, ईपीएफ का पैसा जाता है निफ्टी फिफ्टी में, और निफ्टी फिफ्टी में पचास कौन सी कंपनियां होंगी ये कोई आदमी तय नहीं करता, ये टेक्निकल रीजन से एनएसई तय करता है कि कौन सी कंपनियां होना चाहिए, कौन सी कंपनियां नहीं होना चाहिए। वो डालते रहते हैं, निकालते रहते हैं। ये हिंडनबर्ग का एपिसोड कब हुआ? जनवरी में हुआ। अगर अडानी की कोई जांच चल रही है, उसमें कुछ निकलेगा तो भैया वो अडानी को निकाल देंगे, तो भैया इंतजार करो ना। दूसरा, ये निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स को क्या मोदी ने बनाया? आपके जमाने में बना था, बीस पच्चीस साल हो गए निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स को। क्या इसमें स्टॉक्स को शामिल करने की, निकालने की मेथोडोलॉजी मोदी ने बनाई? जवाब है नहीं। दूसरा, भैया अडानी का कितना है इसमें वेटेज? अडानी की दो कंपनियां हैं भाई साहब, और मुश्किल से एक या दो परसेंट के लगभग होगा। मतलब यदि ईपीएफ सौ रुपये डालती है निफ्टी फिफ्टी में, तो अडानी को एक अथवा दो रुपए ही मिलेंगे, उससे ज्यादा थोड़ी मिलेंगे, क्योंकि भैया डाइवर्सिफाइड है वो पूरा इंडेक्स, उसमें पचासों कंपनियां हैं, सबका अलग अलग वेट है। तो पॉइंट जा है कि एक दो रुपया जो जा रहा है वो इसलिए जा रहा है क्योंकि आपके जमाने में निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स बना था, उसकी मेथडोलॉजी आपके जमाने की है, उसी का पालन करते हुए निफ्टी फिफ्टी में अडानी को शामिल करा गया है। कल को अगर नियम कायदों को पालन नहीं करेगा तो निकाल फेंकेंगे वो उसको, उसके लिए आपको इंतजार करना पड़ेगा, उनकी जगह नई कंपनियां आ जाएंगी। दूसरा, ईपीएफ में जो लोग निवेश करते हैं कर्मचारी, वो चाहते हैं हायर रिटर्न। तो हायर रिटर्न कहां से आएगा भैया जी? मार्केट से ही आएगा वो।
वो एफडी से तो आएगा नहीं, एफडी से तो वही आएगा आठ परसेंट मैक्सिमम। आपको ज्यादा रिटर्न चाहिए कम समय में, तो भैया उसके लिए निवेश करना पड़ेगा। और अडानी ने निवेश के जरिए मुनाफा कमा के दिया है। अडानी के शेयर मल्टीबैगर साबित हुए हैं मार्केट में। तो अगर मान लो इस ईपीएफ का पैसा निफ्टी फिफ्टी में नहीं जा रहा है, तो फिर आप कह दो लोगों से कि भैया जी आपके पैसे पर एफडी जितना ही ब्याज मिलेगा, आपको कोई एक्स्ट्रा लाभ नहीं मिलेगा। मतलब आप क्या चाहते हो? चिट्ठी भी आपकी, पट्ट भी आपकी। निफ्टी फिफ्टी में निवेश भी ना हो, EPFO में बहुत ज्यादा रिटर्न भी मिले और अडानी में पैसा भी ना जाए। और भाई साहब ध्यान से सुनिए, EPFO का जो पूरा पैसा है वो नहीं आता है निफ्टी फिफ्टी में, बहुत 10 से 15 परसेंट आता होगा, और वो भी नियम कायदे चेंज होते रहते हैं, वो धीरे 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 बढ़ा रहे हैं निफ्टी में एलोकेशन। तो भैया जो पूरा पैसा है उसमें से दस बारह रुपये आने हैं, और दस बारह रुपये में से एक या दो परसेंट ही अडानी ग्रुप में आएंगे। उसके लिए आप चिल्ला चोट मचा रहे हो। और अगर आपको दर्द है तो भैया जी उस फाइनेंस मिनिस्टर को पकड़ो। आपने दस साल यूपीए शासन था आपका, आपने क्यों निफ्टी फिफ्टी को खत्म नहीं किया? क्यों आपने निफ्टी फिफ्टी चलने दिया? भाई साहब दिक्कत इसमें है, निफ्टी फिफ्टी में पचास कंपनियों के समूह में आप इसको बंद कर देते ना, क्यों चलने दिया आपने? मतलब कुछ तो अच्छा होगा ना इस इंडेक्स में। भैया पचास कंपनियों का ग्रुप है, उसमें दो कंपनियां हैं, उसका भी हो हल्ला मचा रहे हैं, उसके लिए भी मोदी जिम्मेदार है, जांच कराओ जांच कराओ, जांच चल तो रही हो, क्या चाहिए? सुप्रीम कोर्ट ने जांच कर दी, सेबी जांच कर रहा है, और क्या तुम्हारे नीचे जांच करवा दें तभी चैन मिलेगा सीने को। इसी बीच भाई साहब LG ने जो है तीन सौ करोड़ का निवेश करने का निर्णय लिया है, जिससे एसी के जो कंप्रेसर हैं और कंपोनेंट हैं वो भारत में ही बने। इससे भारत आत्मनिर्भर बनेगा। एसी मैन्युफैक्चरिंग में बहुत बढ़िया घटनाक्रम है। दोस्तों आज से चालीस साल पहले की बात है, Pakistan के प्रधानमंत्री ने कहा था कि हम घास खा लेंगे लेकिन भारत से तो लड़ेंगे, परमाणु हथियार तो बनाएंगे। तो भैया घास खाने की तुम्हारी इच्छा थी, लो पूरी हो गई। पांच सौ रुपया के बारह केले मिल रहे हैं Pakistan में, वो भी रमजान के महान पवित्र पर्व पे। सोचो आप, मेन समय पर इनको जो है केला नसीब नहीं हो रहा है, ये दिक्कत क्यों है इनको? भैया बांग्लादेश समझ में नहीं आता उनको, देख लो सस्ती गैस मिल रही है अभी भारत से, सस्ता डीजल मिल रहा है भारत से, पेट्रोल मिल रहा है, छना छनाया कच्चा तेल दे रहे, बिल्कुल टोंटी खोल के देते हैं, पाइपलाइन बिछा दी है। लेकिन इनकी दुर्गति देखो, भारत बगल में बैठा है, हम पूरी दुनिया को केले बेचते हैं और ये केले के लिए परेशान हो रहे हैं। इसलिए भैया जी अंधे लोग हैं, इनको भैया दुश्मनी के अलावा कुछ दिखता नहीं है। ये दुर्गति, ये गड्ढे में जो हैं ये ये खुद जानबूझ के गिरे हैं, इसलिए सांत्वना तो भैया जी ना मिलेगी। इसी बीच मामा अर्थ भैया ये पेड़ भी लगाते हैं, साथ में बेवकूफ भी बनाते हैं। IPO आ रहा था भाई साहब, अब क्या बोल रहे हैं कि साहब IPO में हम जो है डीले कर रहे हैं, IPO लेके अभी नहीं आएंगे, मार्केट खराब है। अरे मार्केट खराब है कि तुम खराब हो? अनाप शनाप वैल्यूएशन पे आ रहा है भाई साहब, दवा के पब्लिसिटी पे खर्चा कर दिया, जनता का क्या है, इधर दो बातें फेंके उधर वो बहके।
अनाप शनाप वैल्यूएशन पे भैया जी रो धो के प्रॉफिट जनरेट होता है और भाई साहब करोड़ों के वैल्यूएशन पे आ रहे हैं। और कोई भाई साहब वो कहा जाता है क्या कि काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती। नायका में, जोमेटो में, पेटीएम में जनता अपने हाथ जला चुकी है। अगर अब आपका IPO आएगा तो वो पास नहीं हो पाएगा, वो बैठेगा। इसलिए भैया जी समझदार को इशारा काफी होता है, आज जो है मार्केट में नहीं आ रहे हैं। इसी बीच भैया जी PhysicsWallah और Adda247 की लड़ाई है, आपने जो है वीडियो वीडियो भी देखे होंगे भैया जी, आंसू वांसू बहा रहे हैं टीवी पे आके, मोबाइल पे आके। बड़ा सवाल है कि क्या ये पहली बार हो रहा है? जवाब है नहीं, होता रहता है भैया। पहले जब ऑनलाइन नहीं था, मोबाइल नहीं था और नॉर्मली क्लास में पढ़ाते थे प्रोफेसर साहब वगैरह टीचर्स, तब भी टीचर्स को खरीदा जाता था अनाप शनाप पैसे पर भाई साहब। और वो स्वाभाविक भी है भाई साहब, ये जो टीचिंग की इंडस्ट्री है, जो धंधा है, उसमें जो प्रोड्यूसर है, कोई रॉ मटेरियल लगता नहीं है, कोई मशीनें लगती नहीं है, सब कुछ दारोमदार टिका हुआ है टीचर पे। वही प्रोडक्ट है, वही प्रोड्यूसर है, वही रॉ मटेरियल है, वही फाइनल प्रोडक्ट है। तो भैया वो अनाप शनाप दाम पे बिकेगा, पांच करोड़ में बिके, सौ करोड़ में बिके, वो बात अलग है। लेकिन बड़ा सवाल ये है कि जो पांच दस पच्चीस करोड़ की बात चल रही है टीचर्स की वैल्यूएशन की, इसमें भैया जी बड़ी चीज ये है ही नहीं है। बड़ी चीज क्योंकि ये पैसे जो दिए जा रहे हैं टीचर को, वो भैया आपकी जेब से ही निकाले जाएंगे। जो बच्चे नीट की और जेईई की तैयारी करेंगे उनसे ही निकाले जाएंगे। ये कोई जो स्टार्टअप हैं, जो स्टार्टअप के पीछे वेंचर कैपिटलिस्ट खड़े हुए हैं, जो गिद्ध बैठे हुए हैं, वो थोड़ी अपनी जेब से दे रहे हैं ये पच्चीस पच्चीस करोड़ रुपया जनता को ही दे रहे हैं। और जनता स्वयं दोषी है इसके लिए। क्यों दोषी है भैया? क्योंकि भाई साहब एक बात कही जाती है कि सबे सहायक सबल के को ना निबल सहाय, पवन जगावे आग को दीपक देत बुझाए। मतलब सारे स्टूडेंट्स को पढ़ना है तो एक ही टीचर से पढ़ना है। और भैया जो टीचर शुरुआत करेगा, जो मतलब लर्निंग फेज में है, ग्रोइंग फेज में, उसको कोई सपोर्ट नहीं करता है। तो जब ये भेड़ चाल जो चल रही है कि सबसे जो टॉप टीचर है उन्हीं से सबको पढ़ना है, इसीलिए टॉप टीचर की जो वैल्यूएशन है वो अनाप शनाप है। तो मेन जो स्टार्टअप की लड़ाई है उसमें जो मेन विक्टिम है वो मेन विक्टिम जनता है भैया जी। जनता फिर जाएगी, लाखों रुपए इनको देती रहेगी। और भाई साहब एक सिद्धांत है, आप पढ़ा कुछ भी लो, बच्चा पास होगा अपनी मेहनत से पास होगा। ये लोग तो भैया एग्जाम ही इतने इतने टफ कर रखे हैं अधिकांश लोगों ने। अधिकांश कोचिंग में तो भैया एग्जाम ही इतने टफ होते हैं कि वो सिलेक्ट ही क्रीम को करते हैं। अब क्रीम है भैया जी, वो तो अब वैसे ही पार करके निकल जाएंगे भैया जी। पढ़े लिखे होशियार बच्चे को सिलेक्ट करवाना कौन सी बड़ी बात है। तो कुछ बच्चे तो ऐसे होंगे ही जिनका ऑटोमेटिक सिलेक्शन होगा। तो इसमें जो हमें देखना है वो ये है भैया जी कि पूरी जो लड़ाई हो रही है इन दोनों ब्रांड्स के बीच में, वो लड़ाई जनता की है, जनता को चल रही है। दो हाथियों की लड़ाई में कुचलती घास है, जनता कुचलती है, ये ध्यान में रखना बेहद जरूरी है। और रही बात तमाशे को, तो तमाशा तो भैया चलता रहता है टीवी पे, फिल्मों में, अब भैया एजुकेशन की फील्ड में भी चल रहा है सरेआम। अब दोस्तों रामनवमी और हनुमान प्राकट्योत्सव के दो महान उत्सव आ रहे हैं, इसलिए उनके उपलक्ष्य में 50% तक का भारी भरकम डिस्काउंट दे रहे हैं आत्मनिर्भर इन्वेस्टर कोर्स पर, फ्यूचर्स एंड ऑप्शन कोर्स पर। तो अभी तो यदि आप शेयर मार्केट में शुरुआत कर रहे हैं तो आप इन्वेस्टर कोर्स पर फोकस कीजिए। यदि आप शेयर मार्केट में आचार्य चाणक्य की हेजिंग स्ट्रेटजी के माध्यम से हर गिरावट और जब मार्केट वहीं का वहीं रहे उस दौरान भी पैसा कमाना चाहते हैं तो आप आत्मनिर्भर ऑप्शन कोर्स पर विचार कीजिए, फ्यूचर्स कोर्स पर विचार कीजिए। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, क्लिक करके अपना पसंदीदा कोर्स ज्वाइन कर लीजिए। व्हाट्सएप ओपन होगा, वहां आपने कोड देना है, बिना कोड के तो भैया डिस्काउंट ना दे पाएंगे। कोड है जय हो श्री चार्ट महालक्ष्मी जी की। कोड देंगे, डिस्काउंट अपने आप एप्लीकेबल हो जाएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।